Hello friends, welcome to wifi concept. आप सभी का wifi concept में स्वागत है। तो यहाँ पर I C A R I A R I technician exam का जो social science वाला पार्ट था, उसमें हम लोग पिछला वीडियो में पढ़े थे यूरोप में राष्ट्रवाद, और इस वीडियो में अब हम लोग पढ़ेंगे भारत में राष्ट्रवाद। तो भारत में राष्ट्रवाद से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न बनेंगे सारे हम लोग यहाँ पर देखेंगे, जिसमें कि आपको टॉप 100 प्रश्न देखने को मिलेंगे और सारे प्रश्न हम डिटेल्स में यहाँ पर करेंगे तो 100 प्रश्न में ही आपको 500 प्रश्न मिल जाएगा, क्योंकि एक क्वेश्चन में हम लोग 5 क्वेश्चन का जवाब यहाँ पर लेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और अगर बात करें इसका PDF चाहिए आपको तो PDF आपको मिल जाएगा TELEGRAM ग्रुप में। ठीक है, और जितना भी वीडियो अभी तक मैंने डाउनलोड अपलोड किया है आईसीएआर का, वो सारे वीडियो आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएगा और सारे का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, वहाँ पर आप देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। प्रश्न है आपका, वेदों की ओर लोटो नारा किसने दिया था? रामकृष्ण परमहंस, स्वामी विवेकानंद, स्वामी दयानंद सरस्वती, इनमें से कोई नहीं। तो सभी को आपको इसका आंसर पता ही होगा कि स्वामी दयानंद सरस्वती जी ने आपका वेदों की ओर लोटो नारा को दिया था। ठीक है, स्वामी दयानंद सरस्वती ने। लेकिन इसके बारे में और एक बात याद रखना है कि स्वामी दयानंद सरस्वती ने ही 1875 में आर्य समाज की स्थापना किया था। कौन सा समाज? आर्य समाज की स्थापना किसने किया था? तो आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने किया था। कब किया था? 1875 में किया था और इन्होंने ही वेदों की ओर लोटो नारा को भी दिया था। यहाँ देखिए स्वामी विवेकानंद जी दिया हुआ है। तो स्वामी विवेकानंद के बारे में दो तीन बातें याद रखना है। सबसे अच्छी बात तो यहाँ पर यह है कि स्वामी विवेकानंद जी ने सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में, ठीक है, एक हिंदी का एक सम्मेलन हुआ था विश्व स्तर पर, जिसे बोला जाता है शिकागो विश्व सम्मेलन। ठीक है, और यह सम्मेलन कहाँ हुआ था? शिकागो में ही हुआ था। तो शिकागो में हुआ था, शिकागो में ही हुआ था यह सम्मेलन, जिसमें कि भाग लिया था किसने? स्वामी विवेकानंद जी ने। तो सत्रह सौ तिरानवे में इन्होंने शिकागो सम्मेलन में भाग लिया था और यहाँ पर इन्होंने हिंदी में भाषण दिया था। तो यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कि शिकागो सम्मेलन में कौन गए थे, तो स्वामी विवेकानंद गए थे। कब गए थे? सत्रह सौ तिरानवे गए थे। यहाँ पर किन भाषा पर भाषण दिया था? तो हिंदी भाषा में इन्होंने भाषण दिया था। ठीक है, इसके बारे में और दो बातें याद रखना है। इन्होंने वेलूर मठ की स्थापना किया था। कभी कभी पूछा क्वेश्चन पूछा जाता है कि वेलूर मठ का संस्थापक कौन था, तो स्वामी विवेकानंद जी वेलूर मठ का संस्थापक थे। और स्वामी विवेकानंद जी जो है, इन्होंने ही आपका एक और एक जो है रामकृष्ण मिशन का स्थापना किया था। ठीक है, रामकृष्ण मिशन का भी स्थापना किसने किया था? तो स्वामी विवेकानंद जी ने ही किया था। दोनों को याद रखना है। अच्छा, इसके जन्म दिवस पर एक दिवस मनाया जाता है, कौन सा दिवस मनाया जाता है? अगर आप लोग को जानकारी है तो जरूर कमेंट करके बताइएगा। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अब अगला प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, टीपू सुल्तान शासक थे, कहाँ के शासक थे? मैसूर के, शिमला के, कश्मीर के, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो टीपू सुल्तान मैसूर के शासक थे और यह एक काफ़ी ताकतवर शासक था, ठीक है। और यह जो है आपका मैसूर जो है, मैसूर के साथ जो है अंग्रेजों ने चार युद्ध लड़ा था, यह भी याद रखना है। प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध, द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध और तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था, ठीक है। तो जो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था वह हुआ था आपका कब से कब तक, सत्रह सौ सत्रह सौ आपका अड़सठ से लेकर के सत्रह सौ सत्तर के बीच हुआ था प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध, ठीक है। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था आपका सत्रह सौ अस्सी से लेकर के सत्रह सौ चौरासी तक, ठीक है। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था आपका सत्रह सौ सत्रह सौ नब्बे से लेकर के सत्रह सौ बिरानवे तक, ठीक है। और सत्रह सौ निन्यानवे में हुआ था आपका चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध, और इसी चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध में टीपू सुल्तान मारा गया था। तो पूछा जाता है कि टीपू सुल्तान कौन से आंग्ल मैसूर युद्ध में मारा गया था, तो चौथा चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध में टीपू सुल्तान मारा गया था। चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध कब हुआ था, सत्रह सौ निन्यानवे में हुआ था। इस समय गवर्नर कौन था यह भी पूछा जाता है, तो चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध के समय गवर्नर था लॉर्ड वेलेजली, ठीक है। लॉर्ड वेलेजली था आपका चौथा आंग्ल मैसूर युद्ध के समय गवर्नर, जिन्होंने सहायक संधि को लाया था। सहायक संधि को किसने लाया था, लॉर्ड वेलेजली ने लाया था, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपके पास, जलियांवाला बाग का हत्याकांड कब हुआ था? इसका आंसर तो सभी को लगभग पता होगा कि तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को जलियांवाला बाग का हत्याकांड हुआ था, ठीक है। लेकिन इसमें क्या इंपॉर्टेंट बातें हैं, इसके बारे में हम लोग क्या और एक्स्ट्रा चीज़ें जान सकते हैं, वो चीज़ को जानिए। देखिए यह एक्चुअली में हुआ क्यों जलियांवाला हत्याकांड, तो सबसे पहली बात है कि उन्नीस सौ उन्नीस में ही एक एक्ट आया था, ठीक है। एक एक्ट आया था जिसका नाम क्या था, रॉलेट एक्ट, जिसका नाम था रॉलेट एक्ट। और इस एक्ट को आने के बाद काफ़ी हड़कंप मच गया, ठीक है, क्योंकि यह जो एक्ट था इसमें बोला गया था कि संदेह के आधार पर भारतीयों को गिरफ्तार किया जा सकता है, जो कि काफ़ी खतरनाक एक्ट था, किसी को भी संदेह के आधार पर गिरफ्तार कर सकता था, जिस वजह से इस एक्ट को काला कानून बताया था। किसने बताया था काला कानून? तो रॉलेट एक्ट को काला कानून किसने बताया था? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, महात्मा गांधी ने रॉलेट एक्ट को काला कानून बताया था, ठीक है। काला कानून बोला था किसने रॉलेट एक्ट को? महात्मा गांधी ने बोला था। और इस प्रकार से जब इन्होंने संदेह के आधार पर बोला गिरफ्तार किया जा सकता है, रॉलेट एक्ट को लागू कर दिया आपका उन्नीस सौ उन्नीस में, तो इसके बाद क्या हुआ, काफ़ी हड़कंप मच गया और इसे काला कानून के नाम से जाना जाने लगा, महात्मा गांधी के द्वारा यह नाम दिया गया था। और फिर इसके बाद हर जगह जो है हड़तालें होने लगी, ठीक है। तो इसी के क्रम में, इसी हड़ताल के क्रम में पंजाब में भी हड़ताल हो रहा था। तो पंजाब में क्योंकि जलियांवाला बाग का हत्याकांड कहाँ पर हुआ था, पंजाब में भी, पंजाब में ही हुआ था। तो एक्चुअली में हड़ताल कहाँ पर हो रहा था, रॉलेट एक्ट आने वजह से पंजाब में हड़ताल हो रहा था और पंजाब में काफ़ी ज़्यादा हर तरफ जो है गुस्सा का माहौल फैला हुआ था। वहीं पर जो पंजाब में जो नेतृत्व कर रहा था, यहाँ पर जो नेतृत्व कर रहा था वह था सैफुद्दीन किचलू, ठीक है। क्या नाम था उसका? सैफुद्दीन किचलू नाम था।
तो रॉलेट एक्ट के तहत जो यहाँ पर हड़ताल किया जा रहा था उसमें पंजाब क्षेत्र में जो जिसका नेतृत्व में हड़ताल हो रहा था वह था सैफुद्दीन किचलू और एक था डॉक्टर सत्यपाल। तो सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू दोनों को काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जरूर याद रखिएगा। सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू दोनों के नेतृत्व में पंजाब क्षेत्र में जो है रॉलेट एक्ट के विरुद्ध आंदोलन चल रहा था, हड़तालें चल रही थी। और इसी क्रम में इसको जब गिरफ्तार कर लिया गया, पंजाब के जो गवर्न जो पंजाब के अंदर जो सेना नायक था, जो गवर्नर था, जब इसको गिरफ्तार कर लिया तो आपका अमृतसर में जाकर के हजारों दो हज़ार चार दो हज़ारों दो हज़ार के करीब में वहाँ पर जाकर के जो है लोग क्या किए, आपका वहाँ पर जाके जमा हो गए, एकजुट हो गए, ठीक है, कि आप जो है उन दोनों को छोड़ दीजिए, सैफुद्दीन किचलू और सत्यपाल को। लेकिन वहाँ पर क्या हुआ, वहाँ के जो अमृतसर के जो आपका सैनिक अधिकारी था उसका नाम था जनरल आर डायर। क्या था? जनरल आर डायर जो था उसका नाम था, इस नाम को याद रखिएगा। जनरल आर डायर जो था वह सैनिक अधिकारी था। और वहाँ उस समय गवर्नर कौन था? तो वहाँ पर गवर्नर था Michael O Dwyer, Michael O Dwyer, ठीक है, यह भी याद रखिएगा। गवर्नर कौन था? माइकल ओ डायर, और वहाँ पर सेना नायक था R Dyer, जन, जनरल आर डायर, ठीक है। तो ये ये दोनों याद रखिए। और इन्होंने क्या किया यहाँ पर, जब इकट्ठा हुए वहाँ पर आदमी कि आप उसको क्यों गिरफ्तार किए, तो क्या किया इन्होंने वहाँ पर गोली चला दी। और गोली चला दी तो काफ़ी हज़ारों की संख्या में वहाँ पर व्यक्ति मारा गया। और इसी को, इस घटना को ही बोला जाता है जलियांवाला बाग का हत्याकांड। और यह घटना कहाँ पर हुआ था, यह क्वेश्चन पूछा जाता है, तो अमृतसर में हुआ था। अमृतसर में यह घटना हुआ था, जिसमें कि आपका यह घटना तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था, ठीक है। तो इतना याद रखना है। किसके किसके कारण हुआ था, तो यहाँ पर सैफुद्दीन किचलू और आपका सत, डॉक्टर सत्यपाल को गिरफ्तार कर लेने के कारण यह घटना हुआ था। इसके बाद एक कमेटी भी बैठा था, मदन मोहन मालवीय कमेटी, और एक था आपका हंटर कमेटी। तो ये इतना याद रखिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपका, सविनय अवज्ञा आंदोलन की यात, किस यात्रा से शुरू होता है? भुज 1920, भुज 1930, अहमदाबाद 1930, दांडी, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Dandi march यात्रा, ठीक है। दांडी मार्च यात्रा के बाद ही आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुरुआत हुआ था। अब दांडी मार्च यात्रा की बात करते हैं तो इसके बारे में हम लोग पहले कुछ जान लेते हैं। तो देखिए दांडी मार्च यात्रा जो है यह 12 मार्च को शुरू हुआ और 12 मार्च को कहाँ से शुरू हुआ, तो गुजरात के दांडी से शुरू हुआ, ठीक है। नवासरी जिले नाम है, वहाँ से आपका 12 मार्च को दांडी मार्च यात्रा शुरू हुआ और 12 मार्च 1930 को शुरू हुआ। और इसी के साथ जो है आपका टोटल कितना, टोटल तीन सौ अंठावन किलोमीटर की यात्रा तय करके, और इसमें टोटल कितने प्रतिनिधित्व थे, बहत्तर व्यक्ति इसमें शामिल हुआ था। और दो तीन सौ अंठावन किलोमीटर की यात्रा को तय करके यह जो है पाँच अप्रैल 1930 को गांधी जी दांडी पहुंचे थे। कहाँ पर पहुंचे थे? गांधी जी दांडी पहुंच गए थे। कब? तो पाँच अप्रैल 1930 को। तो शुरुआत कब हुआ आपका? 12 मार्च 1930 को और 5 अप्रैल 1930 को यह यहाँ पर दांडी पर पहुंच गया। और 5 अप्रैल 1930 को जब दांडी पहुंचा तो दांडी वहाँ पर पहुंचने के क्रम में उन्होंने नमक बनाया और नमक बना करके नम नमक कानून को तोड़ा और इसी के साथ वहाँ से 6 अप्रैल से उसके एक दिन अगले दिन से ही आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुरुआत हो गया। तो 6 अप्रैल 1930 से जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुरुआत हो गया, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ से याद रखना है कि जो है दांडी मार्च यात्रा की शुरुआत 12 मार्च 1930 को हुआ था। कहाँ से हुआ? तो आपका कहाँ पर यह जो है हुआ था? तो यह हुआ था आपका गुजरात में, और यहाँ आपका जो है गुजरात के दांडी से यह शुरू हुआ आपका, और दांडी में जा करके जो है नमक कानून को तोड़ा था आपका 5 अप्रैल 1930 को नमक बना करके, और 6 अप्रैल 1930 से ही वहाँ पर सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुरुआत हो गया। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुरुआत किसने किया? तो महात्मा गांधी ने किया, ठीक है। एक यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर बनता है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन की तुलना नेपोलियन के पेरिस मार्च यात्रा से किसने किसने किया था? तो सुभाष चंद्र बोस ने सविनय अवज्ञा आंदोलन की तुलना नेपोलियन के पेरिस मार्च से किया था, ठीक है, इसे भी याद रखना है। यहाँ पर एक और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन का आंदोलन जो है इसका नेतृत्व उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत में किस, किसने किया था? तो खान अब्दुल गफ्फार खान ने किया था, जिसे फ्रंटियर गांधी के नाम से भी जाना जाता है। तो खान अब्दुल गफ्फार खान ने सविनय अवज्ञा आंदोलन का नेतृत्व किया था, कहाँ पर? उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत में, इसे भी याद रखना है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। जितना भी एक्स्ट्रा फैक्ट बता रहा हूँ गांठ बांध के याद रख लीजिएगा, क्योंकि यही क्वेश्चन है जो आपका एग्जाम में आएंगे, ठीक है। तो इसलिए एक्स्ट्रा फैक्ट को जरूर ध्यान में रखिएगा और इसका PDF आप जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि आपको PDF मिल जाएगा कहाँ पर, हमारे TELEGRAM ग्रुप में आंसर के साथ मिल जाएगा, ठीक है। वहाँ से आप लोग PDF जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा। देखिए अगला प्रश्न यहाँ पर आता है कि गांधी जी ने साबरमती आश्रम की स्थापना किस वर्ष किया था? तो आप लोग को पता ही होगा कि गांधी जी ने साबरमती आश्रम की स्थापना जो किया था वह किस वर्ष किया। तो गांधी जी है जो है आपका 1915 में ही पहुंचे थे आपका कहाँ, 9 जनवरी 1915 को। पहले यह दक्षिण अफ्रीका में वहाँ पर आंदोलन चला रहा था और अब जो है 9 जनवरी 1915 को यह भारत आ गया था। और 9 जनवरी 1915 को जब भारत आया था तो उन्होंने 1915 में ही शुरू कर दिया था और बना साबरमती आश्रम की स्थापना किया था। तो साबरमती आश्रम की स्थापना कब किया था, किसने किया था और कब किया था? तो महात्मा गांधी जो है साबरमती आश्रम से संबंधित है और इसकी स्थापना जो है 1915 में किया था, ठीक है। अच्छा एक चीज़ बताइए, साबरमती आश्रम को किस आश्रम के नाम से जाना जाता है? तो साबरमती आश्रम को सत्याग्रही आश्रम के नाम से भी जाना जाता है। इन्होंने जब गया था ये दक्षिण अफ्रीका, महात्मा गांधी जब दक्षिण अफ्रीका चले गए थे तो दक्षिण अफ्रीका में भी इन्होंने दो जो है आश्रम का स्थापना किया था। उसका नाम क्या है? तो उसका नाम है एक फिनिक्स फॉर्म, एक है टॉल्स्टॉय फॉर्म। दोनों को याद रखिए, फिनिक्स फॉर्म आश्रम और टॉल्स्टॉय आश्रम, दोनों का स्थापना इन्होंने दक्षिण अफ्रीका में किया था। दक्षिण अफ्रीका में इन्होंने रंग भेद के खिलाफ संघर्ष कर रहा था, ये भी पॉइंट याद रखिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न अब बात करते हैं क्या है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने किया था? देखिए ब्रह्म समाज की स्थापना किसने किया था, आप सभी को पता होगा इसका आंसर कि राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना किया था। लेकिन ब्रह्म समाज की स्थापना इन्होंने कब किया था, यह भी एक इंपॉर्टेंट बात है, कभी कभी क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है कि कब किया था।
तो 1828 में किया है, ठीक है। और यह क्वेश्चन काफ़ी फेमस क्वेश्चन है क्योंकि अक्सर एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछा जाता है कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने किया था? तो राजा राम मोहन राय ने किया था, 1828 में किया था। इन्होंने और एक, एक समाज का स्थापना किया था जो कि वो अभी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और अभी एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। कई बार वह क्वेश्चन पूछा गया था कि आत्मीय सभा की स्थापना किसने किया था? तो आत्मीय सभा की स्थापना 1815 में राजा राम मोहन राय ने ही किया था। तो राजा राम मोहन राय ने आत्मीय सभा की स्थापना किया था और ब्रह्म समाज की भी स्थापना किया था, ठीक है, इसे याद रखना है। चलिए अब बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपके पास, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? 1885, 1890, 1895 या फिर 1900? इसका आंसर सभी को पता होना चाहिए कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जो हुआ था वह हुआ था आपका 1885 में। कब हुआ था? 1885 में। कौन से तारीख को हुआ था? 28 दिसंबर को। 28 दिसंबर 1885 को आपका भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुआ था। अब इसका हम लोग पूरे पोस्टमार्टम करने वाले हैं, ठीक है, यानी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारे में हम लोग यहाँ पर डिटेल्स में जानेंगे, ठीक है। तो 28 दिसंबर अठारह, सबसे पहली बात है कि इसका स्थापना कब हुआ? तो 28 दिसंबर 1885 को हुआ, ठीक है। 28 दिसंबर 1885 को इसका स्थापना हुआ और इसका स्थापना हुआ तो इसका सबसे पहला बैठक कहाँ हुआ? तो सबसे पहला बैठक ऐसे तय किया गया था पुणे में, लेकिन वहाँ हुआ नहीं था, जिस वजह से सबसे पहला बैठक बाद में फिर हो गया मुंबई में। कहाँ पर? मुंबई में इसका प्रथम बैठक हुआ था। इसका बैठक प्रथम बार कहाँ हुआ था? मुंबई में हुआ था, ठीक है। अच्छा, आपका जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना किसने किया था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना किया था ए ओ ह्यूम ने। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जरूर याद रखिएगा, ए ओ ह्यूम ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना किया था, ठीक है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को हुआ था और किया था ए ओ ह्यूम ने। इसका प्रथम बैठक हुआ था मुंबई में, ठीक है। इसका प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो यह भी याद रखना है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो है पहला जब बैठक हुआ उसका प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो व्योमेश चंद्र बनर्जी, ठीक है। व्योमेश चंद्र डब्ल्यू सी बनर्जी उसका नाम था, यानी कि व्योमेश चंद्र बनर्जी बोला जाता है, ठीक है। तो व्योमेश चंद्र बनर्जी इसका फुल फॉर्म है। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम बैठक का अध्यक्ष जो था वह था व्योमेश चंद्र बनर्जी, जो कि एक ईसाई ईसाई था, ठीक है। और प्रथम बैठक में टोटल कितने प्रतिनिधि ने भाग लिया था? तो बहत्तर प्रतिनिधि ने भाग लिया था, ठीक है। उसके बाद द्वितीय बैठक में कौन कौन बने थे? दादा भाई नौरोजी हुआ था प्रथम। द्वितीय बैठक में जो हुआ था दादा भाई नौरोजी इसके अध्यक्ष बने थे। और द्वितीय बैठक कहाँ हुआ था? तो कोलकाता में हुआ था, ठीक है। तृतीय बैठक कहाँ पर हुआ था? तृतीय बैठक हुआ था आपका मद्रास में, सैयद बदरुद्दीन तैयब जी इसके अध्यक्ष बने थे। और चौथे बैठक हुआ था इलाहाबाद में, जॉर्ज यूल इसके बैठक अध्यक्ष बने थे। तो पूछा जाता है कि प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे? राष्ट्र भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष कौन थे? तो जॉर्ज यूल थे, ठीक है। जॉर्ज यूल जो चौथा बैठक में, जो कि आप बैठक कहाँ हुआ था? इलाहाबाद में, जिसमें आपका जॉर्ज यूल भाग लिए थे अध्यक्ष के रूप में, ठीक है। तो चौथे बैठक में जो बने थे जॉर्ज यूल अध्यक्ष बने थे। तो पूछा जाएगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अंग्रेजी अध्यक्ष कौन था? तो जॉर्ज यूल था, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं हम लोग अगला प्रश्न। और पूछा जाता है कभी कभी कि प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन था? तो तीसरे बैठक में जो है सैयद बदरुद्दीन तैयब जी सैयद बदरुद्दीन तैयबजी जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे। ठीक है, अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किसने की थी? तो ए ओ ह्यूम ने, लिट, लिटन ने, रिपन ने या फिर गोल गोलकर ने। तो देखिए बात करते हैं यहाँ पर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अभी हम लोग बता चुके हैं कि 12 दिसंबर अठारह सौ पचासी को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना ए ओ ह्यूम के द्वारा होता है और ए ओ ह्यूम ने यहाँ पर इसका स्थापना किया था। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है हमारे पास, भारतीय राष्ट्रवाद के उदय के समय प्रमुख कारण क्या था? भारतीय राष्ट्रवाद के उदय के समय उदय का प्रमुख कारण क्या था? अंग्रेजी शासन के विरुद्ध असंतोष, साहित्य एवं समाचार पत्रों का प्रकाशन, समाचार का राजनीतिक, भारत का राजनीतिक एकीकरण या फिर भारत का प्रशासनिक एकीकरण। तो आप सभी को पता ही होगा कि उस समय जो है आपका अंग्रेज का शासन चल रहा था यहाँ पर भारत में, और अंग्रेज का जो यहाँ पर शासन था, उसका जो राज राज व्यवस्था था, जो शासन व्यवस्था था, वह काफ़ी असंतोषजनक था भारत के लिए, जिस वजह से अंग्रेजों का शासन के विरुद्ध जो असंतोषजनक था, असंतोष पैदा कर रहा था भारत के मन में, वही जो है भारत के राष्ट्र का वाद का उदय का कारण बना था। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में किसने कैसर हिंद की उपाधि को लौटाया था? देखिए जब जलियांवाला बाग का हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को अमृतसर के मैदान में हुआ था, तो उस समय जो है कैसर हिंद के उपाधि जिसे अंग्रेजों के द्वारा दिया गया था, किसे दिया गया था? तो गांधी जी को दिया गया था और यह उपाधि इन्होंने लौटा दिया था। तो कैसर हिंद की उपाधि को गांधी जी ने किस हत्याकांड के बाद लौटा दिया गया था? तो जलियांवाला बाग के हत्याकांड के बाद इन्होंने कैसर हिंद की उपाधि लौटा दिया था। ठीक है, अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, आर्स एक्ट किसने लागू किया था? तो आर्स एक्ट किसने लागू किया था? यह लॉर्ड लिटन ने लागू किया था। लॉर्ड लिटन ने आर्स एक्ट को लागू किया था। सिर्फ इसमें सिंपली याद रखना है कि आर्स एक्ट जो है किसने लागू किया था, तो लॉर्ड लिटन ने लागू किया था। अगला प्रश्न है, मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी चौदह सूत्री मांग किस वर्ष प्रस्तुत किया था? देखिए मोहम्मद अली जिन्ना को आप जानते ही होंगे, यह चाहता था कि एक अलग मुसलमानों के लिए एक अलग देश बनाया बनाया जाए और उसका नाम बाद में पाकिस्तान रखा गया। ठीक है, तो मोहम्मद अली जिन्ना ने ही एक जो है चौदह चौदह मांग को लेकर के एक चौदह सूत्री मांग प्रस्तुत किया था। यह कब प्रस्तुत किया था? तो यह प्रस्तुत किया था आपका उन्नीस सौ उनतीस में। ठीक है, उन्नीस सौ उनतीस में, तो इसे याद रखना है। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपके पास, मैकडोनाल्ड ने सांप्रदायिक निर्णय की घोषणा किस वर्ष किया था? देखिए सांप्रदायिक निर्णय की घोषणा किस वर्ष किया था मैकडोनाल्ड के द्वारा? यह किया गया था आपका 1932 में। 1932 में मैकडोनाल्ड के द्वारा, मैकडोनाल्ड जो कि अंग्रेजी अंग्रेजी सेना थे, इन्होंने क्या किया था? सांप्रदायिक निर्णय की घोषणा किया था 1932 में। ठीक है, अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, टाना भगत आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। टाना भगत आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो टाना भगत आंदोलन का नेतृत्व किया था जतरा भगत ने। किसने? जतरा भगत ने टाना भगत आंदोलन का नेतृत्व किया था, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। यह पूछा जाता है कि जो टाना भगत आंदोलन है यह कहाँ पर हुआ था? तो टाना भगत आंदोलन जतरा भगत के नेतृत्व में हुआ था और यह झारखंड में हुआ था। कहाँ पर? झारखंड में, जो कि पहले बिहार था, अभी झारखंड बन गया है। तो झारखंड में टाना भगत आंदोलन का नेतृत्व किया था जतरा भगत ने, ठीक है। यह कब से कब तक चला था यह आंदोलन? 1914 से लेकर के 1920 तक टाना भगत आंदोलन चला था। झारखंड में यह आंदोलन हुआ था और इसका नेतृत्व किया था जतरा भगत ने, ठीक है। अगला प्रश्न की बात करते हैं। तो देखिए यहाँ पर अगला प्रश्न अब जो है वह है आपका खोंड विद्रोह। खोंड विद्रोह कहाँ हुआ था? काफ़ी इंपॉर्टेंट विद्रोह है खोंड विद्रोह। यह विद्रोह कहाँ हुआ था? यह भी क्वेश्चन आपको याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। खोंड विद्रोह आपका उड़ीसा में हुआ था और कब हुआ था? 1914 में हुआ था, ठीक है। 1914 में हुआ था। कहाँ हुआ था? उड़ीसा में हुआ था खोंड विद्रोह, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। और अगला प्रश्न है आपके पास 1921 का मोपला विद्रोह। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यह क्वेश्चन तो एकदम कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि मोपला विद्रोह जो है किसके नेतृत्व में हुआ था। तो मोपला विद्रोह जो है किसके नेतृत्व में हुआ था? एल एस लूरी, सीताराम राजू, जतरा भगत या फिर गुंदा धुर या फिर अली मुसरियाल। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अली मुसरियार जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अली मुसरियार के नेतृत्व में हुआ था आपका मोपला विद्रोह। मोपला विद्रोह कई बार क्वेश्चन में पूछा गया है कि कब हुआ है, तो 1921 में हुआ है। या पूछा जाता है कि मोपला विद्रोह कब हुआ है, कब हुआ था? 1921 में पूछा हुआ था। पूछा जाता है कभी कभी मोपला विद्रोह किसके नेतृत्व में हुआ था, तो अली मुसलियार के नेतृत्व में मोपला विद्रोह हुआ था, ठीक है, इसे भी याद रखना है। और पूछा जाता है कि मोपला विद्रोह कहाँ हुआ था, यह भी याद तो मोपला विद्रोह हुआ था केरल राज्य में, ठीक है, केरल राज्य में मोपला विद्रोह हुआ था। कभी कभी देता है मलाबार क्षेत्र, ठीक है, तो मलाबार क्षेत्र में केरल, केरल के मालाबार क्षेत्र में जो हुआ था मोपला विद्रोह हुआ था। कब हुआ था? 1921 में हुआ था और अली मुसरियार के नेतृत्व में हुआ था। जरूर याद रखिएगा दोस्तों, यह क्वेश्चन कई बार कई एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। अगला प्रश्न है, रॉलेट एक्ट किस वर्ष पारित हुआ था? हम लोग पहले ही बता चुके हैं, इसका डिटेल्स में हम लोग पढ़ चुके थे रॉलेट एक्ट के बारे में कि इसको महात्मा गांधी ने काला कानून भी कहा था। रॉलेट एक्ट क्या था? तो संदेहजनक भारतीय, किसी भी भारतीय को अंग्रेज जो है गिरफ्तार कर सकता था, वही एक्ट था रॉलेट एक्ट, जिसको महात्मा गांधी ने काला कानून के नाम से भी पुकारा था, ठीक है। और इस एक्ट के विरोध में ही सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू ने जब पंजाब के क्षेत्र में आंदोलन किया था तो उसको गिरफ्तार कर लिया, जिस वजह से अमृतसर में काफ़ी ज़्यादा व्यक्ति जमा हो गए, इकट्ठा हो गए और वहीं पर जो है जनरल आर डायर ने गोली चला दिया और जलियांवाला बाग का हत्याकांड तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हो गया था, ठीक है। तो यही कारण था, रॉलेट एक्ट ही मुख्य कारण था, ठीक है। यह एक्ट कब आया था? तो उन्नीस सौ उन्नीस में आया था, यह याद रखना है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, उन्नीस सौ उन्नीस में रॉलेट एक्ट आया था, इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, रॉलेट कानून किस उद्देश्य से बनाया गया था? तो आप लोग को पता ही होगा क्या उद्देश्य था। सरकारी नौकरियों के प्रवेश में के लिए यह गलत हो जाएगा, शिक्षण संस्थाओं में प्रवेश के लिए यह भी गलत हो जाएगा, कालाबाजारी रोकने के लिए यह भी गलत हो जाएगा, क्रांतिकारी गतिविधियों पर अंकुश लगाने के लिए। जी हाँ, जो क्रांतिकारी गतिविधि जोर शोर से चल रहा था भारत में ताकि अंग्रेजों को यहाँ से भगाया जा सके, इस वजह से उसको दबाने के लिए, इस क्रांतिकारी गतिविधियों को दबाने, दबाने के लिए रॉलेट एक्ट को उन्नीस सौ उन्नीस में लागू कर दिया था। किसने? तो अंग्रेजों ने, ताकि जो है किसी भी व्यक्ति को भारत में संदेहजनक गिरफ्तार कर सकते थे, जो कि ये काफ़ी ज़्यादा उसके बाद अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपके पास, अखिल भारतीय किसान सभा का गठन कहाँ हुआ था और कब हुआ था? तो काफ़ी इंपॉर्टेंट यह क्वेश्चन तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि अखिल भारतीय किसान सभा का गठन कहाँ हुआ था और कब हुआ था। तो इसे याद रखिए, अखिल भारतीय किसान सभा का गठन हुआ था लखनऊ, उत्तर प्रदेश के राजधानी लखनऊ में अखिल भारतीय संघ किसान सभा का गठन हुआ था। और कब हुआ था? तो 1936 में हुआ था, ठीक है। 1936 में अखिल भारतीय किसान सभा का गठन हुआ। अच्छा, किसने किया था, किसने किया था इस, इस सभा का स्थापना? तो सहजानंद सरस्वती, ठीक है, सहजानंद सरस्वती ने आपका जो है स्थापना किया था अखिल भारतीय किसान सभा का। कब? 1936 में। कहाँ पर? लखनऊ में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना है, आ सकता है एग्जाम में, ठीक है। अगला प्रश्न है, गदर पार्टी का स्थापना किसने किया था? यह भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वीवीआई क्वेश्चन है एकदम। सारे क्वेश्चन यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट देखने को मिलेगा और हर क्वेश्चन का आपको डिस्लेशन एक्सप्लेनेशन भी मिलेगा डिटेल्स में, ठीक है। और इसका PDF भी मिल जाएगा आपको TELEGRAM ग्रुप में, तो TELEGRAM ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। देखिए, गदर पार्टी की स्थापना कब हुआ था? तो गदर पार्टी का स्थापना किसने किया था? लाला हरदयाल ने किया था, ठीक है। कब हुआ था गदर पार्टी की स्थापना? 1913 में हुआ था। याद रखिएगा कि लाला हरदयाल, लाला हरदयाल ने गदर पार्टी की स्थापना किया था। कब किया था? 1913 में किया था, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपके, स्वराज पार्टी का अध्यक्ष कौन थे? देखिए, स्वराज पार्टी जो था इसका स्थापना किसने किया था और इसका अध्यक्ष कौन था? स्वराज पार्टी का अध्यक्ष जो था वह था आपका चितरंजन दास। कौन था? चितरंजन दास जो है स्वराज पार्टी का अध्यक्ष था। और स्वराज पार्टी का स्थापना किसने किया था? मोतीलाल नेहरू ने किया था स्वराज पार्टी का स्थापना। तो याद रखिएगा कि, कि जो स्वराज पार्टी है इसका जो स्थापना है वह किया था मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास, दोनों ने मिल करके किया था, ठीक है। चितरंजन दास, सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने मिल करके स्वराज पार्टी की स्थापना किया था, लेकिन इसका प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो वह था आपका चितरंजन दास, ठीक है। यह दोनों पॉइंट याद रखिएगा। और बता देते हैं कि आपका स्वराज पार्टी जो है इसका स्थापना कब हुआ था? 1923 में हुआ था। स्वराज पार्टी का स्थापना हुआ था 1923 में। किसने किया था? चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने, जिसका प्रथम अध्यक्ष कौन था? चितरंजन दास थे, ठीक है। इसका स्थापना कहाँ पर हुआ था? तो इलाहाबाद के आनंद भवन में हुआ था। इलाहाबाद के आनंद भवन में स्वराज पार्टी की स्थापना हुआ था, यह भी याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। चलिए बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है आपके पास, कॉमन बिल तथा न्यू इंडिया का प्रकाशन किसने किया था? देखिए, यह जो न्यूज पत्र है और इसका स्थापना, इसका जो है प्रकाशन किसने किया था? तो इसका सही आंसर होगा एनी बेसेंट। एनी बेसेंट ने कॉमन बिल तथा न्यू कॉमन बिल तथा न्यू इंडिया नामक न्यूज पत्र का प्रकाशन किया था। किसने? एनी बेसेंट ने, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपके पास, और जलियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए सरकार ने किस समिति का गठन किया था? तो हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं, दो समिति का गठन हुआ था। भारत की ओर से एक मदन मोहन मालवीय समिति का गठन हुआ था और अंग्रेजों की ओर से एक हंटर कमेटी का गठन हुआ था। कौन सा कमेटी? Hunter committee. Jallianwala Bagh हत्याकांड में इसका जो है विश्लेषण के लिए, इसके बारे में जानकारी के लिए, पूर्ण रूप से जांच पड़ताल के लिए हंटर कमेटी का स्थापना किया था आपका अंग्रेजों के द्वारा, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आपके पास, 1915 में काबुल में भारत की अस्थायी सरकार का अध्यक्ष किसे बनाया गया? देखिए तो काबुल में 1915 में भारत की एक अस्थायी सरकार बनाया गया था, वह कौन थे? तो उसका सही आंसर था आपका महेंद्र पाल, महेंद्र प्रताप, ठीक है। महेंद्र प्रताप जी जो थे आपका काबुल में भारत की एक अस्थायी सरकार बना था 1915 में, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है आपके पास, बंगाल विभाजन के परिणाम स्वरूप किस आंदोलन की शुरुआत हुई? बंगाल विभाजन जो हुआ था, एक्चुअली में बंगाल विभाजन हुआ कब था? तो 1905 में, ठीक है। 1905 में आपका बंगाल विभाजन होता है और 1905 में बंगाल विभाजन होने के बाद ही आपका कौन सा आंदोलन हो जाता है? स्वदेशी आंदोलन, ठीक है। बंगाल विभाजन के विरोध में आपका स्वदेशी आंदोलन का शुरुआत होता है। कहाँ से? तो स्वदेशी आंदोलन का शुरुआत होता है 1905 में। यह आंदोलन का शुरुआत कहाँ से हुआ था? तो दिल्ली के, सॉरी आपका कोलकाता के, ठीक है, कोलकाता के कहाँ से? कोलकाता के आपका टाउन हॉल से इसका शुरुआत हुआ था। कोलकाता के टाउन हॉल से आपका शुरुआत हुआ था बंगाल विभाजन, बंगाल विभाजन के विरोध में स्वदेशी आंदोलन। और यहाँ पर इसका नेतृत्व कौन कर रहे थे? कोलकाता के टाउन हॉल में जो शुरुआत हुआ स्वदेशी आंदोलन का, उसका नेतृत्व कर रहा था आपका सुरेंद्रनाथ बनर्जी, ठीक है। कौन? सुरेंद्रनाथ बनर्जी जो था वह नेतृत्व कर रहा था स्वदेशी आंदोलन का कोलकाता के टाउन हॉल से, ठीक है। यह याद रखिए, यह आंदोलन कब से कब तक चला? 1905 से लेकर के 1908 तक चला था, ठीक है। इसी दौरान रविंद्रनाथ टैगोर ने स्वदेशी आंदोलन के दौरान ही रविंद्रनाथ टैगोर ने आमार सोनार बांग्ला गीत को गाया था, ठीक है। आमार सोनार बांग्ला गीत को गाया था, जो कि आपका राष्ट्रीय गीत है बांग्लादेश का, ठीक है, आमार सोनार बांग्ला, और इसको हिंद जो है आपका बांग्लादेश के द्वारा राष्ट्रीय गीत के रूप में अपनाया गया है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। अच्छा, अगला प्रश्न जो है आपका यहाँ पर है, बम्बई में कांग्रेस समाजवादी दल की स्थापना कब हुआ था? तो बम्बई में एक कांग्रेस समाजवादी दल का स्थापना हुआ था। यह स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो यह स्थापना हुआ था 1934 में, ठीक है। याद रखना है 1934 में बम्बई में कांग्रेस समाजवादी दल का स्थापना हुआ था और कांग्रेस में ही, बम्बई में ही पहली बैठक हुआ था कांग्रेस, कांग्रेस का, ठीक है, यह भी याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके पास, किसने 1920 में ताशकंद में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किया? ताशकंद में किया था भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना एम एन रॉय ने। किसने? एम एन रॉय ने आपका ताशकंद में आपका 1920 में कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किया था। तो कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना ताशकंद में किसने किया था? तो एम एन रॉय ने। या फिर विदेश में तो कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किसने किया था? तो एम एन रॉय ने। कब किया था? 1920 में किया था। काफी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। और इसका जो पूरा नाम है वह है मानवेंद्र नाथ रॉय, ठीक है, यह भी याद रखना है। अगला प्रश्न है, 1932 में पूना समझौता किसने, किसके किसके बीच हुआ था? देखिए 1932 में एक समझौता हुआ था जिसका नाम था पूना समझौता, यानी कि पूना पैक्ट के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। पूना पैक्ट कब हुआ था? तो 1932 में हुआ था। कई बार कई एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछा गया है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। पूना पैक्ट कब हुआ था? 1932 में हुआ था। यह अंबेडकर और गांधी जी के बीच हुआ था, जिसमें कि आपका, ठीक है, निचले वर्ग के लोगों के लिए यह यह जो है समझौता हुआ था गांधी जी और अंबेडकर के बीच में। तो पूना समझौता किसके किसके बीच हुआ था? गांधी जी और अंबेडकर के बीच में हुआ था। कब? तो 1932 में। चलिए अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, किस अधिनियम के द्वारा मुसलमानों को दो पृथक प्रतिनिधित्व प्रदान किया?
तो कौन सा अधिवेशन के बाद जो है मुसलमानों को दो अलग अलग जो है पृथक प्रतिनिधित्व प्रदान किया था? तो 1909 1909 देखिए इसके बारे में हम लोग यहाँ पर डिटेल्स में पढ़ लेंगे। तो इसको ध्यान में रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट यह जो अधिनियम था जो आया गया था उन्नीस सौ उन्नीस सौ नौ में लाया गया था मार्ले मिंटो के द्वारा। देखिए मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम के नाम से जाना जाता है, ठीक है। कौन सा अधिनियम? मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम के नाम से यह अधिनियम जाना जाता है। और मार्ले मिंटो अधिनियम जो आया था यह कब आया था? तो 1909 में आया था, ठीक है। 1909 में मार्ले मिंटो अधिनियम आया। इस अधिनियम में क्या कहा गया कि इस अधिनियम में एक पृथक निर्वाचन प्रणाली या फिर सांप्रदायिक निर्वाचन पद्धति की शुरुआत कर दिया, जिसमें कि मुसलमान जो है एक अलग मुसलमानों के लिए एक पृथक निर्वाचन प्रणाली व्यवस्था का शुरुआत कर दिया था इस आंदोलन में। तो यही इसका इंपॉर्टेंट बात था कि मार्ले मिंटो सुधार में क्या इसका इंपॉर्टेंट बात था, तो पृथक निर्वाचन प्रणाली या फिर सांप्रदायिक निर्वाचन पद्धति ही इसका एक इंपॉर्टेंट बात था। और कभी पूछा जाता है डायरेक्ट कि इस यह अधिनियम कब आया था, तो 1909 में आया था। किसके द्वारा लाया गया था? मार्ले मिंटो के द्वारा लाया गया था। मार्ले मिंटो अधिनियम के नाम से यह जाना जाता है। इस अधिनियम में पृथक निर्वाचन प्रणाली की शुरुआत किया था, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। किस समझौते को दिल्ली समझौता के नाम से जाना जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो कौन सा समझौता को दिल्ली समझौता के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन नंबर ए में है आपका गांधी इरविन समझौता, ऑप्शन नंबर बी में है गांधी अंबेडकर समझौता समझौता, और ऑप्शन नंबर सी में है आपका कांग्रेस लीग समझौता, और ऑप्शन डी में है कांग्रेस समाजवादी समझौता। तो ऑप्शन नंबर ए एकदम सही आंसर हो जाएगा। गांधी और इरविन का जो समझौता हुआ था 1931 में, यही समझौता को एक्चुअली में आपका गांधी इरविन समझौता को ही आपका किस नाम से जाना जाता है? दिल्ली समझौता के नाम से जाना जाता है। क्योंकि यह समझौता इसलिए हुआ था क्योंकि आपका जो है गोलमेज सम्मेलन हो रहा था इंग्लैंड में। इंग्लैंड में प्रथम गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी के द्वारा भाग नहीं लिया और किसी भी कांग्रेस के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया, जिस वजह से जो है अंग्रेज जो है अंग्रेज का जो प्रधानमंत्री था उन्होंने आपका इरविन यहाँ पर जो गवर्नर थे लॉर्ड इरविन, उस पर दबाव बनाया और यह दबाव बनाने के बाद जो है गांधी इरविन समझौता होता है 1931 में, ठीक है, 1931 में होता है। चलिए अब अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है आपके पास, गांधी जी ने सत्याग्रह का पहला प्रयोग कहाँ किया था? काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सत्याग्रह के पहला प्रयोग कहाँ पर किया था? अहमदाबाद, बारदोली या फिर चंपारण या फिर खेड़ा में। तो आप लोगों को सभी को पता होगा कि जो इसका पहला सत्याग्रह का प्रयोग था यह कहाँ पर हुआ था, तो यह हुआ था चंपारण में। लेकिन इससे भी पहले जो है सत्याग्रह का इसका आंदोलन हो चुका था, कहाँ पर? अफ्रीका में, दक्षिण अफ्रीका में इन्होंने सबसे पहले दक्षिण, दक्षिण अफ्रीका में इन्होंने सत्याग्रह का प्रयोग किया था। लेकिन भारत में गांधी जी ने सत्याग्रह का पहला प्रयोग कहाँ किया था? तो चंपारण में किया था, ठीक है, याद रखना है, चंपारण में किया था। कब किया था? 1917 में। 1917 में चंपारण में नील के खेती के विरोध में चंपारण में गांधी जी ने सत्याग्रह का प्रयोग किया था। तो इसे याद रखना है, सत्याग्रह का पहला प्रयोग गांधी जी ने भारत में कहाँ पर किया? 1917 में किया और नील की खेती के विरुद्ध किया। और इसी में ही, इसी विरोध, इसी सत्याग्रह आंदोलन में ही आपका इसको भारत में पहली बार जेल हुआ था, किसको? महात्मा गांधी को। यह पॉइंट भी याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद इन्होंने अठारह सौ, उन्नीस सौ फिर अठारह में एक आंदोलन किया, ठीक है। महात्मा गांधी ने 1918 में फिर एक सत्याग्रह और किया जिसका नाम था खेड़ा सत्याग्रह। तो खेड़ा का सत्याग्रह कब हुआ था? तो खेड़ा का सत्याग्रह हुआ था आपका 1918 में और उन्नीस सौ सत्रह में चंपारण सत्याग्रह हुआ था, यह भी याद रखिएगा। खेड़ा का जो सत्याग्रह हुआ था यह अहमदाबाद मिल मजदूर संघर्ष, मिल मजदूर के खिलाफ हुआ था। अहमदाबाद का जो मिल मजदूर था उसके खिलाफ खेड़ा आंदोलन का शुरुआत इन्होंने किया था अठारह सौ, उन्नीस सौ अठारह में, ठीक है, खेड़ा का सत्याग्रह किया था। उसके बाद अब अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है आपके पास, All India Trade Union Congress की स्थापना किसने किया था? तो ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन की स्थापना जो है किस वर्ष हुआ था और किसने किया था, यह भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि किसने किया था। तो ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन की स्थापना 1920 में हुआ था। कब? ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन की स्थापना 1920 में हुआ। तो जो ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन है इसकी स्थापना तो हुआ आपका 31 अक्टूबर 1920 को, ठीक है, 31 अक्टूबर 1920 को ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन की स्थापना हुआ। और इसका स्थापना किसने किया था? तो लाला लाजपत राय ने। लाला लाजपत राय ने आपका ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन का स्थापना किया था 1920 में। और ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन की स्थापना हुआ कहाँ था? तो बॉम्बे में इसने इसका स्थापना किया। और यह जो है यह एक व्यापारिक संगठन था, ठीक है। तो कभी भी क्वेश्चन यह पूछा जाता है कि ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन की स्थापना किसने किया था, तो लाला लाजपत राय ने। और पूछा जाता है कब किया था, तो 1920 में किया था। यह भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। चलिए अगला प्रश्न है आपके पास, बिहार समाजवादी दल का स्थापना किसने की थी? जयप्रकाश नारायण ने, राजेंद्र प्रसाद ने, श्री श्री कृष्ण सिंह ने या फिर विनोबा भावे ने। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बिहारी समाजवादी, बिहार समाजवादी दल का स्थापना जो किया था वह किया था जयप्रकाश नारायण ने। सभी को पता होगा जयप्रकाश नारायण ने बिहार समाजवादी दल का स्थापना किया था। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर की ओर। थर्टी फोर में बोला गया 1905 में बंगाल विभाजन किसके स-, किसके समय में हुआ था? तो जब बंगाल का विभाजन 1905 में हुआ था उस समय वहाँ के जो गवर्नर जनरल था वह कौन थे? लॉर्ड, लॉर्ड कर्जन, ठीक है, लॉर्ड कर्जन उस समय वहाँ के गवर्नर जनरल थे। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। लॉर्ड कर्जन के समय में बंगाल का विभाजन हुआ था। और बंगाल का विभाजन के विरोध में कौन सा आंदोलन हुआ था? स्वदेशी आंदोलन हुआ था। कब हुआ था? 1905 में। यह कब तक चला था स्वदेशी आंदोलन? तो 1908 तक चला था। किसके नेतृत्व में, कहाँ से शुरू हुआ था? कलकत्ता के टाउन हॉल से शुरू हुआ था और सुरेंद्रनाथ बनर्जी के नेतृत्व में यह आंदोलन शुरू हुआ था। यह पहले भी हम लोग बता चुके हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगला प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, इनमें से किसे बादशाह खान या सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है? तो देखिए हम पहले भी बताए थे, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है यह कि किसे बादशाह खान या सीमांत गांधी के नाम से जाना जाता है। जब सविनय अवज्ञा आंदोलन आपका 1930 में हो रहा था, महात्मा गांधी के द्वारा शुरू किया था आपका दांडी से, ठीक है, साबरमती के, साबरमती से चलकर जब दांडी आकर के नमक कानून को तोड़ा था और दांडी से जब उन्होंने सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत 6 अप्रैल 1930 को किया, तो वहीं पर जो है उत्तर उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत में नेतृत्व कौन कर रहा था? आपका खान अब्दुल गफ्फार खान। तो खान अब्दुल गफ्फार खान को ही आपका इसीलिए फ्रंटियर गांधी या सीमांत गांधी या फिर बादशाह खान के नाम से जाना जाता है। तो याद रखना है, फ्रंटियर गांधी, सीमांत गांधी या फिर बादशाह खान, तीनों के नाम से कौन जाना जाता है? तो खान अब्दुल गफ्फार खान। ठीक है, इसे जरूर याद रखना। ठीक है, तो यहाँ पर जो है 35 क्वेश्चन हम लोग कवर कर चुके हैं और जितने भी क्वेश्चन है अब हम लोग उसको पार्ट टू में कवर करेंगे। पार्ट वन में हम लोग यहाँ पर 35 क्वेश्चन को ही कवर कर रहे हैं और पार्ट टू में अब हम लोग पार्ट पार्ट टू में हम लोग कवर कर लेंगे और आपका जितना क्वेश्चन बचा हुआ है। और इस प्रकार से भारत में राष्ट्रवाद को जितना भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था और जितना इंपॉर्टेंट पॉइंट था, जितना इंपॉर्टेंट फैक्ट था, वो सारे हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, और उसके बाद जो है आपको विश्वास दिलाता हूँ कि अगर भारत के राष्ट्रवाद से क्वेश्चन आएगा तो एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। इसका PDF आपको दोनों वीडियो अपलोड होने के बाद TELEGRAM ग्रुप में मिल जाएगा, वहाँ से ज्वाइन करके आप लोग इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो धन्यवाद, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।